मस धनिया पाउडर तो सबसे पहले हम दाल को 3-4 पानी से दो कर और 15-20 मिंट के लिए बिहू देंगे तो दाल हमारी भीग चुकी है प्याज तरमाटर अद्रक हरीमेड चौर अहरे धनिया को हम आप खाट कर लेंगे प्याज, अद्रक हरीमेड चौर और तरमाटर को बारिक ट लिया है Kokar को चूले पर रख दिया है और इसमें एक चमजर तेल QARम होने के लिए डाग दिया है कि तेल गरम हो चुका है तो इसमें मसारी जांगे कर्टी प्याग भी डाल देंगे काटा अध्रक और हरीमिश्क भी डाल देंगे मसाले पाउडर भी डाल देंगे थोड़ा पानी डाल कर भूनेंगे इनको भी दो मेर्ट भून लेंगे मसाला ना भन चुका है तो इसमें टमाटर भी एट कर देंगे और इनको भी हलका सा सौफ्ट कर लेंगे, तमाटर हलकी से सौफ्ट हो चुके हैं, तो अब इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे, और उबलने देंगे, तो पानी अच्छी तरह से बॉइल हो चुका है, अब इसमें डाल को डाल देंगे, और ढकल लगाकर दो सीटी ले लगे, तो दाल हमारी हो चुकी है, अब इसमें तड़का लगाने की तहियारी करते हैं, यह हमारे तड़के का सामान है, आदा प्याज कट कर ली है, और दो लाल मिर्चें, एक हरी मिर्च साबुत, और आदा चम्मच जीरा और थोड़ी सी राई, तेल गरम हो चुका है, तो इसमें सबसे पहले हम जीरा और राई डाल देंगे, और इसके बाद प्याज डाल देंगे, इसे होने देंगे, खोड़ा हलका रंगाने देंगे प्याज में, अब इसमें लाल मिर्च और हरी मिर्च भी डाल देंगे, प्याज में कलार आने देते हैं, अब डाल में हरादनिया डाल देंगे, और इसको मिक्स कर लेंगे, तड़का भी रेडिंगी चुका है, तो इसको डाल में डाल देंगे, तड़का भी डाल में डाल देंगे, यह खाने में बहुत टेस्टी होती है, तो डाल रेडि हो चुकी है, इसे चाहें तो चावलों के साथ, चाहें रूटियों के साथ खाएं, यह दोनों में ही मज़ा देगी, और सर्व करते वक्त एक चमस देसी घी का और एड़ कर देंगे, तो जाय का दुग न हो जाएगा, वीडियो पसंद आए, तो लाइक करें, और कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू,